विद्ध्यार्थी मित्रो नमस्कार आजे धोरण बार गुजराती विशै अने तेमा आपने च्यार यूनीट नारायन हेम चंद्र सुधी नो अभ्यास करो अवे पच्छीनो टोपिक छे ए ग्रामर नो आवे छे व्याकरण अने ए व्याकरण मा आपने सव प्रथम विभक्ती प्रत्याई अनुग नाम योगी एवू पाठ्य पुस्तक मा आपने ग्रामर नो टोपिक आपपा मायो छे तो विद्यार्थमीत्रो पेला स्पष्ट दा करू छू के तमे तमारू पाठ्य पुस्तक साथे राखी अने एमा जोई अने पच्छी समझ्यू काणके अग्रामर नो टोपिक छे व्याकरण नो टोपिक छे अने कोई पन भाषानू ग्रामर आपणे समझू होई तो एना माठे एक्सपस्ट नियम छे के ग्रामर हमेशा समझ्य वाथी जावडे बराबर गोखवा थी पाकू करवा थी कंठस्त करवा थी व्याकरण आवड़तु न थी एले विद्यार छे मित्रो ए आग्रामर नो टोपिक छे एने अपने अमेशा समझ्य वानो होई शे बराबर एटले आपसर्वे तमारा पाठ्य पुस्तक मा ध्यान आपता साथे मने श अमबल शो तो तमने खुबज सारी रीते शमझाशे एवो मने विश्वास चे तो चालो सर्व प्रथम आपने विभक्ती परत्याई अनुग नाम योगी एमा आपने सर्व प्रथम आजे मात्रने मात्रव विभक्ती विशे जोईशू एटले आपने पाठ्य पुस्तक नहाधारे जोई ये विद्यर्थी मित्रो तमें जानों शो के शब्दोंने सिधे सिधा गोठवी देवाथी वाक्य बनी जतू नथी शब्दोंनी आवी गोठवन के एना समुह माथी कशोज अर्थ न तार्वी शकाए एने आपने वाक्य कहता नथी बराबर जो अईया केवा मायू छे सू केवा मायू छे तमें जानों शो के शब्दोंने सिधे सिधा गोठवी देवाथी वाक्य बनी जतू नथी शब्दोंने आपने सिधे सिधा गोठवी देए तो वाक्य बनी जाए न बने एमाथी कोई अर्थ निश्पन थाए न थाए शब्दोंनी गोठवन के एना समुह ने आपने क्यारे वाक्य कही शकता नथी काणके एमाथी कशो अर्थ स्पष्ट थतो नथी एनू एक उद्धन उद्धम उदारण इया आप्पा मैउँचे दिपिका माटला पाणी प्याला रेडियू जो आमा मात्रने मात्र सब्दोनो समुँँचे ए सब्दोने माथी कशो ज अर्थ निकलतो नथी बराबर पशिशू केचे आ वाक्यमा पाँच सब्दों छे दिपिका माटला पाणी प्याला ने रेडियू पण इथी कशो अर्थ व्यक्थतो नथी आमाथी कशो अर्थ व्यक्थता है दिपिका माटला पाणी प्याला रेडियू एमा थी कोईपन प्रकार नो अर्थ सार्थक अर्थ आपने जोवा मलतो न थी शुन केशे एक सब्दने अन्य सब्द साथे जोडवा माटे कैं खुटेशे जोओ एमा कैं के खुटी रही हुचे शुन खुटेशे जोओ बराबर हवे एनो एज जे उदाहरण छे एमा कैं के खुट तु मुकोवा माईवचे जो दिपिकाए माटला माथी पाणी प्याला मा रेडियू एटले आ वाक्य जे छे एमाथी आपनने अर्थ स्पस्ट थयो जो शुन केशे हवे अर्थ स्पस्ट थयो ने आ सब्दनी साथे जोडेला अक्षर अक्षरो एटले ज विभक्ती ना प्रतियो बराबर आ सब्दनी साथे जोडेला अक्षर अक्षरो चे सब्दनी साथे यहां कहिक जोडो आमायू पेला जो दिपीका माटला पाणी प्याला रेडियू एटलो अथू पन दिपीका नी जग्याए दिपीका ये माटला नी जग्याए माटला माथी पाणी प्याला नी जग्याए प्याला मा अने रेडियू बराबर एटले अईया दिपिकाए माटला माथी प्याला मा ए त्रण सब्दों मा जे जोडवा मा आयू बराबर तेने प्रतियों के वामा आवे जे बराबर विभक्ती प्रतियों के वामा आवे जे बराबर तो आ रिते अईया एक बीजी स्पष्ट बाबत तमने जणाय विद्यार्थी मीत्रों तमारे नोंधू होई तो नोंध करीले जो नोट करीले जो के मोड सब्द छे इनी आगल अने पाचल जे सब्दों लागे छे एने चोकस नामा पमावे छे जे सब्दनी आगल लागे छे एने उपसर्ग केवा मावे छे अने जे सब्दनी पाचल लागे छे एने प्रत्केई केवा मावे छे एटले जो अईया आपने जुयू दिपीका मातला पाणी प्याला रेडियू एमा दिपीका ए मातला माथी पाणी प्याला मा रेडियू स्पष्ट अर्थनी किलो एमा तमाम प्रतियो लाई गया छे दिपीका ए मातला माथी प्याला मा बराबर इविभक्ती प्रतियो छे एटले एने विद्यार्थी मित्रो आपने विभक्ती प्रत्याई तरीके उड़खिये चीए भरिवार नोटकर जो सब्धनी आगल लागे छे उपसर्ग छे सब्धनी पाचल लागे छे प्रत्याई छे प्रत्याई लगाव्या पछीज गोठवेला सब्दो सार्थ अर्था आपनारा बने छे अने एने पद कहिये छे अने एने पद केवा मावे छे मात्र सब्दो थी वाक्य न बने वाक्य बने चे पदोनी योग्य गोठवनी थी मात्र सब्दो थी क्यारे व्याक्य बनतू न थी बराबर वाक्य बने चे पदोनी योग्य व्यवस्थित गोठवनी थी बराबर एटले आ विभक्ती प्रत्तियों ये थया गुजराती भाषामा आट विभक्ती जे बराबर गुजराती भाषामा इया आट विभक्ती अप्पामा वी जे आ विभक्तीना प्रत्ययो अनुगो विशे आपने जाणिये बराबर आ विभक्तिना प्रतियो अनुगों छे एना विश्याज जे आपने माहिती प्राप्त करवानी छे बराबर एटले प्रत्ययो माँ विध्यार्थी मित्रो ए ने थी थकी वडे ने थी थकी ये नी ए थी मा थी नो नी नू ना ना ए मा उपर पर अबधाज विभक्ति ना प्रति हो छे अवे विभक्ति केटली छे आठ प्रकारनी विभक्ति आप्पा माहिवी छे एमा प्यलू करता बिजू कर्म त्री जू करण चोथू संप्रदान पांचमू अपादान छट्थू सबंद साथमू अधिकरण अने आठमू संबोधन आ वस्तू अपने क्रमस याद राखवानी छे फरिवार करता कर्म करण संप्रदान अपादान सबंद अधिकरण अने संबोधन बराबर आ आठ विवक्ति छे अने ए विवक्ति ने अलग अलग रीते प्रतियो लागे छे बराबर अने ए प्रतियो थकी आपने एने उलखी शक्ये खिये समझी शक्ये श्ये तो सर्व प्रतम पेली विवक्ती करता करता एटले यह आपने जोईए ये करता विभक्ती नू कार्य सुन छे तो क्रिया नो करनार दर्शावे छे बराबर करता एटले जे क्रिया करे छे ने आपने करता तरीके उलखिये से समझायू बराबर अनि एमा कया कया प्रत्य लागे छे सबदनी जे पास्चल प्रत्य लागे छे ते कया कया प्रत्य लागे छे तो A, N, THI, अन सुन्य प्रत्य बराबर करता विभक्ति होई तो करता विभक्ति साथे A, N, A, THI, प्रत्य लागे छे अने सुन्य प्रत्याई एटले कई पन प्रत्याई न लाग्यू होई अने आम छता ए करता विभक्ती माँ एनू समावे स्थतो होई एने आपने सुन्य प्रत्याई तरीके उलखी शक्ये तो अईन्या जे करता विभक्ती छे एकरता विभक्ती नो आपने उदारण जो ये रामजी ये खेतर खेडियू बराबर एटले जो आकरता विभक्ती छे बराबर सुन्य छे रामजी ये खेतर खेडियू बराबर रामजी छे एन्या क्रियानों करनार छे करता छे रामजी ये खेतर खेडिऊ एटले राम जी करता छे औने एचे इप्रत्ये छे समझे विद्यर थी मित्रों राम जी करता छे बराबर औने एचे एँनों प्रत्ये छे एटले Peper आघ्रता विबकती औरोंति यagnum आपने समझी शक्किये पशे भी जो उदारण जो ये मानेमा कलपेश गीत गाये छे जो होवे आ उदारण मां सुन्य प्रत्ति लेख्यों शे एमा कोई प्रत्ती नथी लेख्यों बराबर कोई पन प्रत्ती लगावे लू नथी और आम चता पण ये करता विवगती कान के यहुदनार कोन छे कलपिष, ए्टले एक करता थे, बराबर गीत गाये शे, इटले करता विबक्ती था, बराबर गीत गावानी करिया करहे शे, बराबर कलपिष, प्रतिया नथे लग submerged पन आम छदा पन एकलता विबक्ती छे, पर ची तुघ अगदार Washington. टी नू थी खवातू नथी, जो अईयां करता टी नू थी खवातू नथी बुराबर निशेद छे, खवातू नथी आमचैता पराण कोण छे टी नू, बुराबर एठले केक क्रिया करेशे भले यह नाति नती थती, प्रह एतनी तो करेशे, टी नूट एक करता चे, थी प्रत्य इसे, खवातू नती अटले अ तमामे तमाम करता विभाक्ती ना उदाहरणो थया ए विज़ी ते आपने बिजु विभाक्ती प्रत्य और कर्म तो कर्म आपने कोने करेशु विद्यार्थी मित्रो कर्म ले क्रियापद साथे कर्मनों सबंदर सावेचे क्रियापद कोने करेशु जे क्रियानी साथे संकलायल छे एने आपने क्रियापद तरीके वळखीशु एमा प्रत्य छे ने एकज अने सुन्य प्रत्य कदाश प्रत्य न पन लगावाय। होई ने। पर एटलाइन्या पेलू उदारन जोईये। कोकिला रशोई करे छे। पर तो एमा जो कोई प्रत्य लगावेलू नथी। परन्तु आ कर्म विभकती छे। पर और काणके रशोई करवानी क्रिया शरू छे, रशोई करे छे। बराबर एटले एमा कोई प्रत्य प्रत्य नती लगावाय। आम जक्ता एमे er क्रिया पदनी साथे कर्मनों शबंदर सावे छे। Senate कर्म विभकती छे। बिजु भुदारण ते गाई ने पाणी पाई छे बराबर ते गाई ने पाणी पाई छे गाई ने बराबर जो क्रिया सरू छे गाई ने पाणी पाई छे एटले गाई एनी साथे ने प्रत्य जोडवामायुश गाई ने पाणी पाई छे एटले त्या ये कर्मविभक्ती ग करण कुरियापद साथे करण एटल 설 सबंदर सावेचे तू सबंदर.. आपने याद राखवानू करण एतले साधन बराबर और एना प्रत्तियों केटला से चार से ए थी थकी अने वडे बराबर एना प्रत्तियों चार से ए थी थकी अने वडे आपने चोई ये कातर थी कागल कापो बराबर जो अईया साधन आप आमाई उसे कातर अने येने विभक्ती प्रतिय चोड़ो आमाई उसे थी कागल कापो बराबर कातर थी कापल कागल कापो एटले ये साधन थयू अने विभक्ती प्रतिय थी लागयो एटले येने करण इसीवीलो पराबर 100 छे एसाधन चे अने विबख्ति प्रत्य छे वड़े बड़ाबर एतले एक रण विबख्ति थाई त्री जू हाथे डोल उंची करो पराबर डोल चे एनो साधन तरी के उपयोग करवा मावे शे डोलने उंची करवा मावे शे बराबर अने विभक्ती प्रत्ती सु ए लाइगो छे हाथे डोल उँची करो हाथे ए या ए विभक्ती प्रत्ती प्रत्ती लाइगो छे एटले आ तमाम उदारणों छे ए तमाम उदारणों करण विभक्ती ना छे कातर थी सोई वडे अने हाथे डोल उँची करो बराबर ए त्रणे त्रण उदारणों मापने जोईू तो साधन नो कईकने कई साधन नो उल्ले थयो छे अने ए थी थकी अने वडे प्रत्य थी जोडाये लाँ छे ते थी आपने एने करण विवक्ती तरीके उलखीशू एवी रीते चोथी विवक्ती संप्रदान जो आने समझ जो क्रियापद साथे कशूक आपवानो सबंध बतावाये छे संप्रदान एटले आपवू बराबर संप्रदान नो स्पष्ट अर्थ आपवू एवो थाए छे बराबर कईक आपणि करिया थाए बराबर कईक आपणि करिया थाए बराबर येने संप्रदान विवक्ती तरीके आपणे ओलखी सक्षू बराबर जो उदारन जो एटले तमने ख्यालावशे विद्यार्थी उने लेशन आपो बराबर आपणी क्रिया थाय सम्प्रदाने टले आपप आखास याद राकवन। વिद्यार्थी ઉनে લેश ના આपો કયવ પ્રતી સबદની modulus લાગો છે ને વिद्यार्थિ ઊને લેશ ના આપો सब्दनी पासल लाईयो छे ने विद्ध्यार्थी उने लेशन आपो त्रूवे तेने पेन आपी ने बराबर बन्ने उदारणों दरणों छे एमा आपपानी क्रिया थाई छे अने ने प्रती थी सब्द जुडाएला छे तेने आपने संप्रदान विभक्ती तरीके उलखी शक्षू पाचमू छे अपादान अवे अपादाननो सबस्ट अर्थ ही आपपामाय होशे छुटा पडवानों अंतर बतावनों सबन सुच्वेश कैंक वाक्यमा छुटू बढ़तू कैंक अंतर बतावनों सबन स्पस्ट थतो होई यह उज्यार होई और एमा प्रत्य किटला छे थी थकी एथी माथी चार बराबर कैंक चुटो पडवानों संकेत होई और थी थकी एथी माथी प्रत्य लागेला होई तो आपने समझवू जो यह कि अपादान वी भक्ती, छे, जोई आपने उदारं, केरी आमबे थी पड़ी, बराबर जो छुट्टू पडेश, आमबाथी केरी छे ए छुटी पड़ी अन निचे पड़ेश केरी आमबेथी पड़ी आमबेथी एटले एमाथी प्रत्य लाइगोच बराबर अन छुट्टो पड़वानी किरिया थाईश एटले एने आमणे अपादान तरीके उलक्षो बिजू भावनगर्थी सुरत घणू दूर जो भावनगर्थी सुरत अलग छे बराबर अंतर बतावानों सबन सुच्वेश अन थी प्रत्य लाइगोचे भावनगर्थी बराबर एटले ए अंतर बतालोंवानों सबन सुच्वेशे अने थी प्रत्य लाइगुशे तेथी अपादान विभक्ती बराबर अने त्रीजु उदारण तेने कुवा माथी पाणी काट्यू बराबर उआ माथी पानी चुट्टू पड़ाईशे काट्यू अने माथी प्रत्य लाइगुशेegen कुवा माथी प्रत्य लाइगुशे तेथी विद्यारथी मित्रों आपने एवु चोकसिकाज चाईशेकिए कि आ पादान विभक्ती छे अने ए थी थकी ए थी माथी प्रत्य थी जुडाई छे छट्टू सबंध विभक्ती सबंध विभक्ती एक संग्या साथे बिजी संग्यानों सबंध सुच्वेश सबंध एटले आपने सपस्ट रीते समझ वनूँ छे कि एक संग्यानी साथे बिजी संग्यानों सबंध सुच्वेश सबंध सुच्वा मायवो होई बराबर एमा प्रत्यों केटला लागेशे पाच प्रत्यों लागेशे नो नी नू ना ना बराबर नो नी नू ना ना एवा पाच प्रत्यों लागेशे जुई आपने तेनी दिक्री भणवा गई तेनी नी प्रत्य लगावा माई ओछे तेथी सबन तेमना घर खुब सारा छे तेमना ना प्रत्य अने घर खुब सारा छे एटले कोई व्यक्ति विशेश ना घर साथेनो सबन छे यह इसपष्ट करवा माई ओछे तेमना घर खुब सारा छे ना प्रत्य थी आविभक्ती ने जोडवा माई वीछे एटले अपने उकई शक्ये के सबंद विभक्ती बराबर अने त्री जूदारन तेना हाथ नू घरेणू सुन्दर छे बराबर एले सबंद स्पष्ट करवा मायो छे हाथ उपर एनू घरेणू छे ए सुन्दर छे एनू सबंद दर्शावा मायो छे तेना हाथ नू नू प्रत्य थी अईन्या जोडवा मायो छे एले एवु आपने स्पष्ट परण कई सक्किये कि आ दर्एक उदारन सबंद विभक्ती ना छे अने ए विभक्ती ना प्रत्य थी नो नी नू ना अने ना अवे छे सातमी विभक्ती अधिकरण अवे अधिकरणनों अर्थ सुन थाएशे एनू कारिये सुन छे क्रियाना स्थल के समय बतावेशे क्रिया होई क्रिया कोई थती होई तो एक्रियानू स्थल अथ्वातो समय बतावानू कारिये करेशे अने ए मा चार प्रत्यों लागे छे ए मा उपर पर बराबर ए मा उपर अने पर जो उधारण जो ते रात्रे जावियो ते रात्रे जावियो शूँ बतावे छे समय बतावे छे क्या रहे हो पराबर प्रश्ण पूछे क्या रहे हो तो रात्रे जावियो परत्य कईयो लागे ओ छे, ए, तेरा त्रे जावेओ, परत्य थि अईया सबन बतावा मायो छे, ते थि अईया आ उधारण गुजराति नी सात्मी विभक्ती अधिकरण विभक्ती नुधारण छे, एवू आपने कैसे शक्किए, बिजु उधारण लाइए, ते खेतर मा जहीने शुतो ते खेतर मा जहीने सुन बतावेशे स्थल बतावेशे क्या सुतो छे तो खेतर मा स्थल स्थल सुचक से एले सुन थाशे अधिकर नहीं या बनने सब आपपा माई हुझे क्रियाना स्थल के समय बतावेश पेला उदारण मा आपने जोईू तो एमा समय बतावामाय विजा उदारण मा ते खेतर मा जहीने शुतो परावेर एले स्थल बतावामाय उचे खेतर आने मा प्रत्य खेतर मा जहीने शुतो एटले अईया बन्य उदारण छे ए गुजराती नी साथ मी विबक्ती अधिकरण विबक्ती ना छे बराबर अवे आठ मुँछे संबोधन छेली अने आठ मी गुजराती नी विबक्ती एटले संबोधन एनो और्थ सुथाए कोईपन संगनाने संबोधन माटे कोईपन संग ना ओए तो येना संबोधन माटे बराबर संबोधन करवाम आवे बराबर आपणे कईए अने एमा कोईपन प्रत्तियी न थी जो सुन्य प्रत्तियी उलेख्योचे बराबर आपने उदारन जोईए पपपा उन्हों तमारी शाथे आवू पपपाने संबोधन करवाम आवे छे कि पपपा उन्हों तमारी शाथे आवू प्रत्तियी बराबर तो ये पपपाने पितास्रीने संबोधन करवाम आईवो छे ते थी अन्हा एव उदारन छे ए गुजरातीनी आठमी विपक्ती संबोधन विपक्तिनु उदारण चे, पचिनु उदारण बा, धिरे धिरे चाल जो एन्या बाने उदेश्षी ने धिरे धिरे चाल मनू संबोधन करोव माई हुछे के बा, धिरे धिरे चाल जो एटले, आ आठमी विपक्ति संबोधन विपक्तिना तमाम उदारणों छे बनने बराबर अने एमा कोई पन प्रत्य लागतू नथी सुन्य प्रत्य होई छे बराबर आ प्रमाणे प्रत्य यो वाक्यना सब्दो नो एक बिजा साथेनो सबन जोडी तेने पदो बनावे छे आ पदो द्वारा वाक्यनो और्थ समझी शकाई छे आ प्रमाणे आज ये अलग प्रकारना प्रत्य हो छे ए वाक्यना सब्दो ना एक बिजा साथेनो सबन जोडी आपे छे आने तेने पद बनावे छे आने ए पदो द्वारा आज वाक्यनो अर्थ छे ये आपने स्पस्टरी ते समझी शक्किये छे विद्यर्थी मित्रो तो आम आपने अईन्या गुजराती व्याकरण मा आजे विभक्ती आठ विभक्ती विशे शिखी गया बराबर तो ए विभक्ती एनू कारिय एनू प्रत्य आत्रण वस्तु तमारे समझवानी छे बराबर एनी आठ विभक्ती छे करता कर्म करण संप्रदान अपादान सबंद अध गुजराती नी विभक्ती प्रतियो विशे जोई गया Thank you very much